पार्क में से होते हुए भाई यहाँ पे मैं पहुँच गया हूँ और ये आप सामने देख सकते हो बर्लिन कैथेड्रल, कितना सुंदर लग रहा है ना। अभी ये ब्रिज क्रॉस करके उसके पास जाएंगे, बट यहीं पे ये कैनाल टाइप की है, रिवर है, कैनाल है, पता नहीं, बट यहाँ पे ये शिप चल रही है, शिप या क्रूज, जो भी, क्रूज तो नहीं कहेंगे यार, क्या कहेंगे इसको पता नहीं, आप बता देना कमेंट सेक्शन में अगर पता हो तो। कुछ तो है, ये टूर लेकर जाते हैं पानी पानी में से। पानी काफ़ी ब्राउन ब्राउन सा हो रहा है, गंदा सा बड़ा है ना। जर्मनी की बात करें तो ये यूरोप की 6th largest country है एंड पूरे वर्ल्ड में 63 नंबर पे आती है। जर्मनी की कैपिटल सिटी बर्लिन है भाई, जहाँ पर मैं हूँ अभी इस टाइम पे। और बर्लिन के साइज की बात करें तो भाई ये 9 गुना बड़ा है पेरिस से। जर्मनी के टोटल एरिया की बात करें तो वो है भाई 3,57,588 kilometre square. And population की बात करें तो पूरे जर्मनी में भाई अराउंड 8.3 करोड़ लोग रहते हैं, जिसमें से 36 लाख लोग तो इनके कैपिटल सिटी बर्लिन में ही रहते हैं। और इसके अलावा भाई यहाँ पे पूरे वर्ल्ड से स्टूडेंट्स भी आते हैं पढ़ने, specially India, Pakistan. Official language यहाँ की जर्मन है, बट इसके अलावा इंग्लिश भी काफी हद तक लोग बोल लेते हैं। और रिलीजन की बात करें तो मेजोरिटी लोग यहाँ पे क्रिश्चियन है। पहले ही मैंने बताया था कंस्ट्रक्शन काफी चल रही है मॉन्यूमेंट्स में। यहाँ पे भी देखो भाई साहब पूरा ये डंडे वंडे लगा रखे हैं। अब ये नहीं पता कि हमेशा चलती रहती है कंस्ट्रक्शन या फिर हम जब आए हैं भाई उसी टाइम पे ये कोइंसिडेंस हो गया कि चल रही है हर जगह पे। भाई काफी चौड़ा ब्रिज है यार, देख रहे हो, वहीं पे साइकिल चल रही है, गाड़ियाँ अलाउड नहीं है, इन्होंने पिलर लगा रखे हैं सामने। तो मेनली पैदल चलने वालों के लिए, साइकिल वालों के लिए और जो वो इलेक्ट्रिक स्कूटर होते हैं उनके लिए है। जहाँ तक मुझे फीलिंग आ रही है भाई ये बंद हो चुका है, हालांकि टाइमिंग तो इसका 5 बजे तक का है शाम का, तो खुला होना चाहिए, बट शायद कंस्ट्रक्शन की वजह से ही बंद है। बट ये जितने भी भाई मॉन्यूमेंट्स होते हैं ना, बाहर से ही आप देख लोगे इतने खूबसूरत है, अंदर जाने की जरूरत ही नहीं होती है। अंदर का नज़ारा देखना है तो यूट्यूब पे मिल जाते हैं। बाकी मेजर लोग तो बाहर से ही आते हैं, फोटो वोटो खींचते हैं और देख के चले जाते हैं। अंदर जाने की शायद टिकट भी है, एक बार पता करता हूँ क्योंकि यहाँ से तो बंद है। ये देखो इस तरह के पब्लिक वॉशरूम बने होते हैं, बट ये पेड नहीं है, ये तो फ्री है। ये खाली सुसु करने वाला है, अगर आपको 2 नंबर जाना है तो वो पे करना पड़ता है 0.5 यूरो, यानी कि 50 रुपये इंडिया के। हाँ भाई बंद ही पड़ा है। ये देखो इन्होंने पूरे बैरिकेड वगैरह लगा रखे हैं यहाँ पे। प्रॉब्लम क्या है ना, गूगल पे भी नहीं लिखते, ये देखो ओपन लिखा हुआ है यहाँ पे। कम से कम ये यहाँ पे अगर अपडेट कर देना तो टूरिस्ट आए ना आए तो बाहर से ही चलो देख के चले जाना, क्या लेना देना। यहाँ से देखो भाई साहब कितना ह्यूज है यार, ये ऊंचाई इतनी तो, ऊपर से ऐसे ग्रीन कलर के स्ट्रक्चर बने होते हैं। तो ये एक्चुअल में हमारे सब्सक्राइबर्स ने मुझे बताया था कमेंट्स करके कि ग्रीन कलर के ये ना स्ट्रक्चर बनाए नहीं जाते, मतलब पेंट ग्रीन कलर का नहीं होता एक्चुअल में, टाइम के साथ साथ ये ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, कॉपर होता है शायद से ये, तो इसलिए ग्रीन कलर बन जाता है। अरे यहाँ से खुला हुआ है शायद भाई, एंट्री है। ओ मजे आ गए, चलो चलो। भाई साहब कितना ह्यूज है यार, ये ऊंचाई देखोगे ना, वही हुई हुई गजब लग रहा है। नहीं बंद पड़ा है। और ये जो सर्विसेज लिखा होता है ना, इसका मतलब होता है प्रेयर का टाइम, तो अगर आप प्रेयर करने आ रहे हो तो ये टाइम है। एक्चुअल में भाई देख के मतलब ना ऐसे अलग सी फैसिनेशन सी हो रही है स्ट्रक्चर को। यहीं तक ही आए हुए हैं लोग बस, क्योंकि गेट बंद पड़ा हुआ है यहाँ का भी। हालांकि टिकट आप यहाँ से ले सकते हो, कैश अलाउड नहीं है, लेकिन लोग तो ले रहे हैं टिकट, बट कहाँ के लिए ले रहे हैं, गेट तो बंद है। हाँ यहाँ से है, ये रहा भाई, ओए होए होए कितना बड़ा गेट है भाई, सब लाइन लगी पड़ी है। पता करता हूँ टिकट कितने की है, अगर सस्ती हुई तो चला ही जाऊंगा यार, एक बार अंदर से देखने का मन सा हो रहा है जब बाहर से इतना क्रेजी है। तो मशीन लगी हुई है और एक बंदा भी खड़ा हुआ है, यही दिलवा रहा है टिकट। गूगल पे तो 10 यूरोज लिखा है, बाकी पता नहीं। ले ली भाई, 10 यूरो की है, वही 1000 रुपये इंडिया के, एंड कैश नहीं है, सिर्फ कार्ड से ही पेमेंट होगी। चलो जी स्कैन हो गया है बार कोड और यहाँ से एंट्रेंस है। वीडियो आप बना सकते हो बट फ्लैश नहीं चलानी। हाल के यहाँ से निकला है यहाँ पे देखो, और कैफेज वगैरह बहुत सारे हैं। यार मैं क्या सोच रहा हूँ कि ये जो मैं हिस्ट्री बताता हूँ ना किसी भी जगह की कि कब बना, क्यों बना, अभी क्या उसका ऐसे इंपॉर्टेंस है, ये लोगों को ना काफ़ी बोरिंग लग रहा है। मतलब वो मुझे वॉच टाइम में दिखाई दे रहा है अपने एनालिटिक्स के, जहाँ पे भी ऐसी कोई जगह आती है ना वहाँ पे थोड़ा सा रिटेंशन ऑडियंस का गिर जाता है। तो आपसे मैं पूछ रहा हूँ इसलिए कि आप चाहते हो मैं बताऊँ ये सब कुछ या ना बताऊँ। इस वाले ब्लॉग में मैं नहीं बता रहा किसी भी चीज़ की हिस्ट्री वगैरह, मैंने बस अपनी रिसर्च के लिए पढ़ ली है, मुझे उतना काफ़ी है। बट अगर काफ़ी लोग कमेंट्स करते हैं कि अनमोल भाई हमें जानना है इन चीज़ों के बारे में, तो फिर मैं अगली कंट्री से जो है वो बताना शुरू कर दूंगा, बट अभी के लिए छोड़ देते हैं, ठीक है। तो इसलिए कमेंट्स आपके ज़रूरी है वो। और टिकट्स की बात करें ना भाई, इन जगहों की काफ़ी ज़्यादा महंगी है, 1000 रुपये में मतलब आप कैथेड्रल घूम रहे हो अंदर, तो मैं एक ही जगह की लूँगा बस, अब नहीं लेने वाला अंदर जाने के लिए, क्योंकि अगर ऐसी टिकट लेता रहा ना तो भाई साहब मैं लुट जाऊँगा 4-5 हज़ार रुपये दे दे के ऐसी हर कंट्री में टिकट्स के ही। तो एक में घूम लिए अंदर बहुत है, आपको भी घुमा लिए, बाकी सारे मॉन्यूमेंट्स वगैरह जो है वो बाहर से ही घूमेंगे। एंड इधर ही भाई सामने है यहाँ का फेमस टीवी टावर, जिसकी हाइट है 368 मीटर्स की। एंड ये जो आप गुमड़ा सा देख रहे हो ना, यहाँ पर आप ऊपर जा सकते हो भाई। एंड ऊपर जाके भाई पूरे बर्लिन सिटी का ना ऐसे 360 डिग्री पैनोरामिक व्यू देखने को मिलेगा। बट ऑब्वियसली भाई ऊपर जाने की टिकट है तो मैं तो नहीं जा रहा, बस अब ड्रोन शॉट आपको दिखा दिया ना, उसी में मस्ती ले लो सब। एंड यहीं पे ये एक दो बिल्डिंग्स हो रहा है, बड़ी खूबसूरत सी, साफ सुथरा एरिया लग रहा है ये वाला पार्ट ना बर्लिन का। वरना जहाँ पे हमारा होटल है ना भाई, वहाँ पे गंदगी काफी मची हुई थी, मैं हैरान रह गया था। यूरोप के देश है भाई वो भी, इतनी बड़ी कंट्री जर्मनी, वहाँ पे कूड़ा वगैरह फेंक रखा है। ये वाला पार्ट बिल्कुल सही है, मतलब जमीन पे भी ना आपको सिर्फ पत्ते वत्ते ही दिखेंगे गंदगी के नाम पे, रैपर बोतलें ये सब नहीं दिखेगा यहाँ पे। बर्लिन या जर्मनी की ना भाई बहुत पुरानी है एंड डार्क हिस्ट्री रही है। अब मैंने जैसे कि बताया पूरी डिटेल में नहीं जाऊंगा। और हिटलर को भी आप अच्छे से जानते होंगे, था वो हालांकि ऑस्ट्रिया का, बट जर्मनी का ही जो है पूरा करता धरता था उस टाइम पे। एंड इस तरह की भाई ये डबल डेकर बस भी आपको मिल जाएगी, इसकी भी टिकट लेके आप चढ़ सकते हो। इसमें इनका कॉन्सेप्ट क्या है, आप कहीं पे भी उतरो, घूमो फिरो, इतने में अगली बस आ जाएगी, फिर से चढ़ जाओ। तो ये पूरी सिटी आपको एक दिन में अच्छे से घुमा देती है। और अगर आपको ये वाले कैथेड्रल का बेस्ट व्यू लेना है ना, तो भाई ये सामने ही पार्क है, यहाँ जाके बैठ जाना, मस्त दिखेगा पूरा एरिया। कैथेड्रल के जस्ट सामने ही यहाँ का फेमस हिस्ट्री म्यूजियम है जिसका नाम है एल्टस म्यूजियम। आज तो ये क्लोज पड़ा, बट जैसे कि मैंने आपको कहा अंदर जाने की जरूरत उन्हीं को है जिनको थोड़ा सा हिस्ट्री में या म्यूजियम देखने में इंटरेस्ट है, वरना तो आप ऐसी बिल्डिंग्स भाई बाहर से ही देख लो, इतनी सुंदर लगती है। फोटोज वोटोज लो, आराम से घूमो फिरो। बाहर से दिखने में ना ऐसा लग रहा है जैसे या तो बहुत ज्यादा पुरानी बिल्डिंग हो या फिर यहाँ पे ना आग लगी हो, क्योंकि पूरा ना काला काला हो रहा है। इसके पिलर्स पिलर्स देखोगे आप, हो सकता है भाई आग लगी हो वर्ल्ड वॉर 2 के टाइम पे, कुछ बॉम्ब वॉम्ब गिरा हो। और ये स्टैचूज भी शायद से कॉपर के हुआ करते थे, जो टाइम के साथ ऑक्सीडाइज होके ग्रीन कलर हो गया है एंड कई कई जगहों पे ब्लैक कलर भी है। इस स्टैचू में आप देखोगे एक बंदा घोड़े पे बैठा हुआ और नीचे भाई शेर का शिकार कर रहा है। वो तेरी कितना ह्यूज शेर है। खैर ये तो सबको पता ही है भाई, टाइम के साथ साथ जितने भी जानवर है या हम इंसान भी जो है उनकी हाइट एंड कद काठी ना थोड़ी छोटी होती जा रही है। पहले के टाइम पे बड़े बड़े भालू हुआ करते थे, उस टाइम पे हाथी भी भाई बहुत बड़े हुआ करते थे। तो ऐसे ये जो शेर है ना, ये अभी नॉर्मल साइज का नहीं है जो आज हम देखते हैं, उस टाइम का शेर है जो ऑब्वियसली भाई बड़ा ही होगा काफी। इस पार्क से व्यू देखो जो मैं आपको बता रहा था ना, पूरा कैथेड्रल अच्छे से दिखता है भाई साहब, कितना ह्यूज और कितना सुंदर है कसम। अंदर जाने से अच्छा इस पार्क में आके बैठो फ्री फंड में और मस्त नज़ारे लो। अच्छा क्या आपको पता है भाई, जर्मनी ना पूरे यूरोप की लार्जेस्ट इकोनॉमी है। इस कंट्री की जीडीपी 3.3 ट्रिलियन यूरो से भी ज़्यादा की है। ओ भाई साहब बारिश आ गई बड़ी तेज, सब लोग भगना शुरू हो गए। मैं भी वहाँ चला जाता हूँ, छत है ना, वरना जूतों की बैंड बज जाएगी। जल्दी चलो भाई। ऐसी हो रहा है भाई, 5-10 मिनट के लिए बारिश आती है फिर रुक जाती है। देखो स्लो हो गई, अब कोई नहीं, जब तक पूरी नहीं रुक जाती यहाँ पे खड़ा रहूँगा या बैठ जाऊँगा। भले हिस्ट्री म्यूजियम देख नहीं पाया बट भाई बारिश से बचाने में काम आ रहा है। लोग पहले ही छाता लेके आए हुए थे, इन्हें पता था कि बारिश आने वाली है। आईफोन में तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, पानी में बढ़िया। जो DJI का माइक है ना ये खराब हो सकता है। बाकी क्या खूबसूरत नज़ारा आ रहा है यार, काले काले बादल, नीचे ये कैथेड्रल, ओए होए होए प्यार हो गया, वेदर से प्यार हो गया भाई ये, और क्या समझ रहे हो। अबे म्यूजियम के यहाँ पे ये क्या पड़ा हुआ है, बाथ टब है ये भाई साहब, इतना ह्यूज बाथ टब। ये मोटा कितना है, पत्थर से बना हुआ है। नीचे भी देखो भाई शेर वेर लगा रखे पूरे, और ये हैंडल है, हैंडल है नहीं मतलब बना रखा है खाली, बट एक्चुअल में भाई बहुत बड़ा है ये देखो, ओए होए होए। मेरे ख्याल से कम से कम नहीं तो 4-5 बंदे तो आराम से बैठ जाएंगे, बट उस टाइम पे ऑब्वियसली किसी एक ही के लिए होता होगा ये। चलो भाई निकलते हैं अगली जगह के लिए। बारिश भी रुक गई है और एक मस्त सा टाइम लैप्स भी आ गया। पता नहीं भाई मेरी ना नज़र ही नहीं हट रही इस कैथेड्रल से, इतना सुंदर दिख रहा है ना ये। बट कोई नहीं, अब मूव ऑन करना पड़ेगा। अगली जो जगह है वो है बर्लिन वॉर मेमोरियल। बहुत ही फेमस भाई जगह है ये, यहाँ पे तो मतलब आपको जाना ही जाना चाहिए क्योंकि बर्लिन की जो हिस्ट्री है ना उससे रिलेटेड है। तो वहाँ पे पहुँचता हूँ फिर बताता हूँ आपको। यहाँ से वैसे तो 2.5 किलोमीटर है, बट अभी मैं एक मेट्रो लूँगा जो 1.1 किलोमीटर दूर है, तो इसलिए पहले पैदल पैदल वो अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन तक पहुँचना पड़ेगा, फिर वहाँ से आगे जाएंगे। चलते चलते ना आपको कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताता हूँ जर्मनी के बारे में। क्या आपको पता है पूरे यूरोप का सबसे बड़ा ट्रेन स्टेशन यहीं बर्लिन में ही है, जिसका नाम है होप्ट बेनहोफ करके। 5 मंजिल का रेलवे स्टेशन है भाई ये, और इस स्टेशन को बनाने के लिए 10 साल लगे थे। सेकंड फैक्ट भाई, जो क्रिसमस ट्री है ना वो सबसे पहले 19th century में जर्मनी में ही लगाया गया था, उसके बाद ये पूरे वर्ल्ड में